I've been keeping myself so busy, pushing out the misery.
तो गेम के अंदर आने वाली है न्यू MUMMY M416 वो भी लेवल 8 ग्लोरियस मूवमेंट के साथ। साथ ही साथ हमारी जो न्यू गन आई है ड्रॉप वाली वेपन पी करके कुछ नाम है उसका, उसकी भी अपग्रेड वाली स्किन आएगी। और न्यू 3.2 अपडेट भी आने वाला है, जिसके अंदर आने वाला है न्यू मोड। तो उस न्यू मोड का फर्स्ट लुक, पूरा गेम प्ले, बहुत सारे फीचर्स मैं आप लोग को आज की इस वाली वीडियो में दिखाने वाला हूँ। तो सबसे पहले जिसने लाइक नहीं किया लाइक कर दो, जो लोग भी नया चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को कर लो ऑल पे सेट। अब ये आप M416 देख सकते हो भाई, पूरा का पूरा मम्मी वाला लुक है इसके अंदर। और जो हमारा आ, अपना मम्मी सेट आया हुआ था अल्टीमेट वाला, पूरी की पूरी उसको कॉम्प्लीमेंट करेगी ये वाली M416। और ये रहा इसका भाई साहब पेटी देख सकते हो। और बाकी किल मैसेज वगैरह आपको कैसे लगे कमेंट्स बताना। देन उसके बाद यहाँ पे हमारी जो P90 की अपग्रेडेबल स्किन आएगी, अभी अभी गन आई है एरेंगल में, डेफिनेटली लिविक वगैरह में तो पहले से थी। और यहाँ पे उसकी स्किन भी आ गई, वो भी अपग्रेडेबल लेवल 7 की होने वाली है ये। तो आप लोग मुझे कमेंट्स में बताना कि इसका आप लोग को कैसा लगा भाई साहब kill message on it effect and kill elimination broadcast. तो यार लेवल uh, जो इसका 6 है फाइनल फॉर्म, उसमें यार गन में कुछ उतना खास चेंजेस नहीं हुए हैं। मेरे को डेफिनेटली M416 बहुत ज़्यादा तगड़ी लगी। अब यहाँ पे जो आपका लॉबी में प्लेन आने वाला है भाई साहब, वो एक बहुत बड़े, मतलब बहुत बड़े, बड़े से भी बड़े, पता नहीं शिप के ऊपर से आएगा। ये एक तरह से देखा जाए, जिसने भी अवेंजर्स मूवी देखी उसमें निक फ्यूरी का जो जहाज रहता है भाई, बिल्कुल वैसा ही लग रहा था शिप, जिसके ऊपर से ये हमारा जो है तो एरोप्लेन आने वाला है। देन उसके बाद यहाँ पे आपको मेन इवेंट दिखेंगे, वही तीन जगह जहाँ पे आपको एयर शिप्स निकलती हुई दिखाई देंगी। बेसिकली ये ट्रांसफॉर्मर्स वाला मोड होने वाला है, हॉट ड्रॉप शिप होने वाली है यहाँ पे एक, वही अपनी निक फ्यूरी अंकल की। क्या आपने कभी सोचा है कि BGMI की क्लासिक मैचेस खेल के आप डेली के फिफ्टी थाउजेंड रुपीज कमा सकते हो? मुझे पता है ये सुनने के बाद आप मुझसे क्या कहने वाले हो।
ए भाई बता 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 भाई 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 मेरा भाई।
तो इस ऐप का नाम है SoStronk और इसके 35 लाख से भी ज्यादा डाउनलोड्स हैं और ये 1 करोड़ से भी ज्यादा की विनिंग्स बांट चुके हैं। इस ऐप की सबसे बढ़िया बात मुझे ये लगी कि इसमें बहुत सारे टूर्नामेंट है। मेरा फेवरेट है इंस्टेंट टूर्नामेंट, जिसमें जीरो वेटिंग और इसके साथ साथ आप लोग नॉर्मल क्लासिक मैच चालू करके खेल सकते हो। SoStronk अपने आप ही ये रिकॉर्ड कर लेगा और आपके सारे किल्स डिटेक्ट कर लेगा और आपको ऑटोमेटिकली पैसे दे देगा। तो गाइस आप BGMI खेल के डेली पैसे कमाना बिल्कुल गारंटेड है और इनका एंटी चीट सिस्टम भी बहुत ज्यादा तगड़ा है। आपको इसकी लिंक डिस्क्रिप्शन और कमेंट में मिल जाएगी, वहां जाओ डाउनलोड करो, जिससे आपको मिलेगा सिक्स हंड्रेड रुपीज का बोनस। और आप मुझसे सिर्फ एक ही बात कहोगे,
आएगा मजा खेल का, बहुत मजा आएगा।
एंड इस बोनस का यूज़ करके आप लोग कई सारे टूर्नामेंट खेल सकते हो। और मज़े की बात तो ये है कि आप लोग फ़ोन पे, गूगल पे, यूपीआई कहीं से भी ये पैसे विड्रॉ कर सकते हो। और ये सुनने के बाद आपका रिएक्शन कुछ ये होने वाला है।
मोगैम्बो खुश हुआ।
तो गाइस जिसने भी अभी तक डाउनलोड नहीं किया है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और कमेंट में मिल जाएगी, जाके जल्दी से डाउनलोड करो SoStronk और स्टार्ट अर्निंग now. अब इस हॉट ड्रॉप के अंदर बहुत सारे अलग अलग चीजें आने वाली। सबसे पहले तो यहाँ पे रिस्पॉन फ्लेयर गन हम लोग को मिल चुकी है। ये रिस्पॉन फ्लेयर गन का यूज करके आप अपने टीममेट्स को वहीं पे रिस्पॉन कर सकते हो। अब यहाँ पे एक फ्लेयर गन में एक टीममेट रिकॉल होगा या फिर भाई साहब दो से तीन होंगे, ये अभी तक हमको नहीं मालूम है। Then उसके बाद यहाँ पे सेल्फ रिवाइव मेडकिट भी होने वाली। मैं आप लोग को अभी सारी चीजें दिखाने वाला हूँ, चिंता मत करो। जिसमें आप जैसे नॉक हो गया, आपका टीममेट दूर है, यहाँ पे देख सकते हो आप पर्सनल एडी किट, तो इसका यूज करके आप अपने आप को रिवाइव भी कर सकते हो। तो ये फीचर भाई बहुत दिन से हम वेट कर रहे थे। Then उसके बाद मैग्नेट गन और भी बहुत सारी चीजें और हेलीकॉप्टर भी इंट्रोड्यूस किया जाएगा यहाँ पे भाई साहब। तो अब पेलोड मोड से डायरेक्ट एरंगल में भी आप हेलीकॉप्टर को उड़ा सकते हो यहाँ पे और बहुत ही ज़्यादा मज़ा आने वाला है। अब इस हेलीकॉप्टर से डेफिनेटली आप फायर वगैरह नहीं कर सकते हो अभी, क्योंकि इसमें तो वो पेलोड मोड वाला जो हेलीकॉप्टर है वो अलग ही रहता है। ये नॉर्मल एक ट्रैवल करने के लिए हेलीकॉप्टर होने वाला है आपका। और इसकी स्पीड भी बहुत ज़्यादा होने वाली, तो एक जगह से दूसरी जगह ट्रैवल करने के लिए आपकी बहुत हेल्प करेगा। अब इसमें भाई कोई वेपन वगैरह ये लोग ऐड कर देते तो ये और भी तगड़ा लगता, लेकिन फिलहाल के लिए आप मुझे बताना कि ये इसको आप क्या कहना चाहोगे, ट्रांसफॉर्मर्स मोड, पेलोड मोड 3.0 या फिर 4.0 या फिर न्यू मोड, आप मुझे कमेंट्स में बताना जरूर से। अब यहाँ पे भाई आप इस हेलीकॉप्टर से कहीं पर से भी जंप कर सकते हो, डायरेक्ट नीचे आके लैंड कर सकते हो, आपको बिल्कुल भी डैमेज नहीं होगा। I think so ये कोई ग्लिच है, क्योंकि अभी पैरासूट तो ओपन करना ही पड़ेगा हम लोगों को, बिना पैरासूट ओपन किए तो कोई मतलब है नहीं। अब हम चलते हैं भैया अपने नेक्स्ट फीचर की तरफ। तो ये नेक्स्ट फीचर है गाइस सेल्फ रिवाइव किट। अभी तो कैरेक्टर ऐसा आपको दिख रहा है, नॉक नहीं दिख रहा है। यहाँ पे आप जैसे नॉक हो जाओगे तो इस सेल्फ रिवाइव किट का यूज करके सेम टेन सेकंड के अंदर जैसे आपको रिवाइव करता है आपका टीममेट, वैसे ही आप अपने आप को यहाँ पे रिवाइव कर सकते हो। तो ये सेल्फ रिवाइव किट जो आने वाली है ये आप लोगों को कैसी लगी मुझे कमेंट्स में बताइएगा, क्योंकि आपके नल्ले टीममेट जो होते हैं वो गाइज बहुत बार ऐसा होता है कि भाई अलग ही खेलने लगते हैं और आपको रिवाइव करने वाला कोई नहीं होता है। जब भी आप कहीं रस करते हो या फिर बॉट अंकल आके आप पूरी स्क्वाड वाइप करते हो, थर्ड पार्टी करके आपकी ठुकाई कर देते हैं। तो ये भाई बहुत काम की चीज़ है। Then उसके बाद यहाँ पे रिस्पॉन फ्लेयर गन आने वाली है, जिसके जरिए आप यहाँ पे अपने टीममेट को रिस्पॉन कर सकते हो। अब इससे एक टीममेट रिस्पॉन होगा, दो होंगे, तीन होंगे, इसके बारे में भी हमें नॉलेज नहीं है बिल्कुल भी। Then उसके बाद यहाँ पे मल्टीपल एयर ड्रॉप्स आने वाले, जो कि आपकी निक फ्यूरी की सील्ड वाली एयरशिप छोड़ेगी और इसके अंदर बहुत सारी भर भर की लूट होने वाली है।
ये टोटल सात से आठ एयर ड्रॉप्स गिरने वाले हैं भाई इस एयर शिप से। और देख सकते हो यहाँ पे लो लिटरली भाई पूरी की पूरी एरेंगल लॉबी आके रस करने वाली, लेकिन इसके अंदर आपको बहुत सारी तगड़ी लूट मिलेगी। साथ ही साथ स्पेशल रिस्पॉन फ्लेयर गन, आपकी रिवाइवल किट और साथ ही साथ जेट पैक और मैग्नेटिक गन भी आपको देखने के लिए मिलने वाला है। तो यहाँ पे हम लोग मैग्नेटिक गन ढूंढ लेते हैं, कहाँ है ये? तो रिस्पॉन फ्लेयर है जो मैं ऑलरेडी आपको दिखा चुका हूँ। ये रहा भाई साहब अपना जेट पैक। जेट पैक का यूज़ भी अपन करेंगे, लेकिन यहाँ पे सबसे पहले सारे के सारे ड्रॉप्स के अंदर देख लेते हैं है क्या क्या। सारे ड्रॉप्स के अंदर अलग अलग चीज़ें। और हाँ, पर्सनल एडी किट आप एक बार में एक ही ले सकते हो, उसके बाद आप जैसे आपके अपने आप को रिवाइव कर लोगे तो आपको फिर से वो उठानी पड़ेगी यूज़ होने के बाद। तो यहाँ पे हमें मैग्नेटिक गन मिल गई है। मैग्नेटिक गन भाई बहुत ज़्यादा तगड़ी है। एक तो आप ज़मीन के अंदर से ऐसा कुछ फ्लोर जैसा निकाल सकते हो। अब इसके ज़रिए आप यहाँ पे सील्ड कवर ववर भी बना सकते हो। अभी तो बीटा वर्जन है तो बहुत सारे इसके अंदर चेंजेस होने वाले, लेकिन इसका जो सबसे तगड़ा चीज़ लगा मुझे मैग्नेटिक गन का, इसके ज़रिए आप व्हीकल वगैरह भी उठा सकते हो। मैं अभी आपको करके दिखाऊंगा। और एयर ड्रॉप्स भी आप एक जगह से दूसरी जगह मूव कर सकते हो। इसके अंदर क्या है? ओके, ये लूट चुका हूँ। तो देखो अब मैं आप लोग को यहाँ पे एयर ड्रॉप का दिखाता हूँ भाई। रिस्पॉन फ्लेयर गन आपको I think so हर एक एयर ड्रॉप के अंदर मिलने वाला है। और I think so अभी जो आपका स्पेशल रिस्पॉन का जैसे मिलता है फीचर, वो I think so इस वाले मोड में आपको नहीं मिलने वाला है। आपको यहाँ पे रिस्पॉन फ्लेयर गन और मेडिकिट वगैरह मिलेंगे, जिसके जरिए आप यहाँ पे रिस्पॉन कर सकते हो अपने टीममेट्स को और बाकी सबको, जो कि आपको हॉट ड्रॉप में और एयर ड्रॉप्स के अंदर मिलने वाले। तो यहाँ पे देख सकते हो भाई बग्घी को उड़ा के कैसे फेंक दिया है। तो यहाँ पे आप भाई ब्रिज कैंप वगैरह करो, आप पे रस वगैरह हो तो डायरेक्ट पूरी की पूरी गाड़ी उड़ा के फेंक दो। और मजे की बात यह है कि इसका नाम तो मैग्नेटिक गन है, लेकिन इससे आप सिर्फ गाड़ी, व्हीकल्स और ये लोहे की चीजें बस नहीं, बल्कि आपके एनिमीज को भी कैप्चर करके उड़ा के फेंक सकते हो। तो ये देख सकते हो यहाँ पे मैं बग्घी को लेके पूरा का पूरा उड़ा के घुमा के यहाँ पे फेंक दे रहा हूँ। तो ये मैग्नेटिक गन आपको कैसे लगी कमेंट्स में बताना। आप उसके बाद यहाँ पे देख सकते हो ये मैंने ये फ्लोर निकाला, लेकिन ये देखो एनिमी यहाँ पे पूरा का पूरा लाचार हो जाने वाला है। जैसे आप इसको उठा लोगे तो आसमान में बस वो हाथ पैर अपना हिलाता रहेगा और उसके बाद वो कुछ भी नहीं कर सकता है उसके अलावा। और इसको आप काफी दूर तक फेंक सकते हो और उसके बाद एनिमी को आपके डैमेज भी होने वाला है। Then उसके बाद यहाँ पे जेट पैक की तरफ आते हैं हम लोग। और जेट पैक में कोई भी वेपन्स वगैरह नहीं है, लेकिन इनका यूज आप बेसिकली एक जगह से दूसरी जगह ट्रैवल करने में कर सकते हो, या फिर बंदों पे रश करने में कर सकते हो, या फिर भाई साहब किसी बिल्डिंग की छत में कैंप करने के लिए भी कर सकते हो। वैसे कैंप मत करना गाइस, क्योंकि कैंप करने से आपकी सेहत खराब हो सकती है। जेट पैक की जो आपकी स्पीड है वो मैक्सिमम 80 जाने वाली है। इसमें एक बूस्ट का भी ऑप्शन है, जो बूस्ट देने के बाद आपकी स्पीड थोड़ी देर के लिए बढ़ जाएगी।
लेकिन ये जेट पैक मुझे गाइस कुछ उतना खास काम का लगा नहीं, क्योंकि ये जेट पैक जब तक आप पहन के कहीं पे जाओगे रस वस करने के लिए, तब तक तो एनिमी आपकी ठुकाई कर देगा। अब ये है कि आने वाले टाइम पे इसको कुछ अपग्रेड वगैरह करेंगे ये लोग, जिसके बाद इसका यूज़ आप लोग अच्छे से कर पाओगे। अब यहाँ पे एक बेस जैसा रहेगा, ये इस बेस के अंदर आप लोगों को मिलने वाला है आपका ट्रांसफॉर्मर, या फिर आप उसको कह सकते हो मेगाजोर्ड। जिन्होंने भी पावर रेंजर देखे हैं भाई साहब, पावर रेंजर तो सबने बचपन में देखे होंगे, नाइन्टीज़ किड्स की वो तो एक तरह से इंटरटेनमेंट का ही जरिया था। तो यहाँ पे फाइनली अब आप यहाँ पे मेगाजॉर्ड बना सकते हो। और I think so इसके ट्रांस ट्रांसफॉर्मर्स कहना सही नहीं होगा, क्योंकि ये बेसिकली मेगाजॉर्ड के कॉन्सेप्ट पे ही बनाया गया है, जिसमें हर एक पावर रेंजर के पास अलग-अलग मेगाजॉर्ड रहता है, उसको वो कंबाइन करके एक बहुत बड़ा मेगाजॉर्ड बनाते हैं। तो ये बिल्कुल वैसा ही होने वाला है। यहाँ पे यहाँ पे दो पार्ट्स में आपको ये देखने के लिए मिल जाएगा आपका ट्रांसफॉर्मर्स वाला मेगाजॉर्ड। एक पार्ट तो ये रहा और दूसरा पार्ट ये रहा। बेसिकली इसका नीचे वाला पार्ट चलने के लिए और ऊपर वाला पार्ट आप उड़ने के लिए इस्तेमाल कर सकते हो। ऊपर वाला पार्ट का स्पीड काफ़ी ज़्यादा सही लगा मुझे, और नीचे वाला जो पार्ट है वो सिर्फ और सिर्फ दौड़ता है। Then उसके बाद यहाँ पे आके आप इसको कंबाइन कर सकते हो और यहाँ पे भाई आपका मेगाजॉर्ड हो चुका है कंप्लीट। और इसके अंदर आ चुके हैं बहुत सारे भर भर के फीचर, जैसे कि ये दौड़ तो सकता है, साथ ही साथ ये एक जंप कर सकता है, लंबी रॉकेट्स छोड़ सकता है, और इसके पास मैग्नेटिक गन भी है, तो काफ़ी लंबी जंप करता है भाई। थोड़ी और जंप इसकी बढ़ा देते तो और तगड़ा रहता, लाइक अपार्टमेंट की बिल्डिंग वगैरह में चढ़ने के लिए सही रहता। लेकिन इसकी भागने की स्पीड काफ़ी है, 80 के आसपास है। अभी जो अपना उड़न खटोला है फ्लाइंग कारपेट, उसकी कितनी स्पीड ही है, उसकी भी नीचे ग्राउंड पे 70 के आसपास ही स्पीड रहती है। अब यहाँ पे इसकी जो रॉकेट्स हैं वो आपको सिर्फ 5 ही मिलती हैं, उसके बाद I think so ये रॉकेट लोड लोड करने के लिए भी आपको ऑप्शन मिलेगा। लेकिन यहाँ पे जो मैग्नेटिक गन है वो आप लोग अनलिमिटेड यूज़ कर सकते हो। उसमें बेसिकली एक बार यूज़ करने के बाद थ्री टू फाइव सेकंड का कूल डाउन रहता है, और ये कूल डाउन खत्म होने के बाद आप इसका यूज़ करके कोई भी गाड़ी, व्हीकल, एनिमी किसी को भी उठा के दूर फेंक सकते हो। तो ये फीचर भाई काफ़ी ज़्यादा कूल है अगर इसका सही तरीके से यूज़ किया जाए तभी। अब ये जो आपका ऊपर वाला हिस्सा है उड़ने वाला, इसमें आपको रॉकेट लॉन्चर नहीं मिलेंगे, मैग्नेटिक गन मिलेगी बस, इसके अंदर आपको और कुछ नहीं मिलने वाला है। एक तो मैग्नेटिक गन रहेगी जिससे आप उठा सकते हो, और दूसरी वाला जो इसका हैंड है उससे आप लाइक प्रेशर दे के उड़ा सकते हो, उसको बहुत दूर तक फेंक सकते हो। अभी उसका ठीक से यूज़ नहीं आया है, बीटा में अपडेट जैसे ही आता है तो ये सारी चीज़ें फिक्स होंगी। लेकिन ये बूस्ट वाला फीचर काफ़ी ज़्यादा सही और तगड़ा लगा मुझे।
साथ ही साथ यहाँ पे इंट्रोड्यूस किया जा रहा है 120 FPS को और साथ ही साथ FPS आप लोग खुद से कंट्रोल कर पाओगे। लाइक आपको अगर आपका डिवाइस ज़्यादा लैग चलता है या फिर ज़्यादा हीट हो रहा है तो आप ऑटोमेटिकली FPS अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हो। FPS rate जितना भी आपको बढ़ाना है, कम करना है, लेकिन यहाँ पे 120 FPS जो है तो अभी सारे डिवाइसेस में इंट्रोड्यूस नहीं होगा, जिनकी डेफिनेटली रिफ्रेश रेट जिन डिवाइसेस की 120 प्लस रहेगी, उन्हीं पे ये ऑप्शन आपको देखने के लिए मिलने वाला है। तो आज के गेम प्ले में इस वाले में नए न्यू मोड के अंदर आपको कौन सा फीचर सबसे तगड़ा लगा कमेंट्स में बताना। और एम फोर सिक्सटीन तो भैया बहुत ज़्यादा तगड़ी है, मम्मी वाले सूट के लिए ही वो बनाई गई है, तो एम फोर मुझे अच्छी लगी। आपको कैसी लगी कमेंट्स बताना। मिलते हैं और नए कमाल के गेम प्ले में। Thanks for watching, love you all, जय हिंद, वंदे मातरम।